नमस्कार आप मुझे देख रहें MNS News लाइफ पर खबरों की शुरुआत करें इससे पर लेक नजराज की हेडलाइन्स पर चापा मरने गई अजनी पोलिस पर हमला अजनी के राम्टे के नगल टोली बस्ती में अवे धंदों पर कारवाई करने के लिए गई अजनी पोलिस के दल पर अपरादियों ने हमला कर दिया हिंसक भीड में पतराव पर पोलिस की जीप को श्रती ग्रस्त कर दिया कुछ पोलिस कर्मियों को मामुली चोट भी आई है सोमवार शाम पाच बजे हुए इस हमले के बाद पोलिस ने देर रात करीब 25 आरोपियों को हिरासत में लेकर एस आरपी की एक प्लाटून को इलाके में तैनात कर दिया है अजनी पोलिस ने कुछ दिन पूर्व ही माने वड़ा मार्ग की टोली बस्ती में छापा मार कर अवे शराब भट्टियों को नश्ट किया था यहाँ अड़े हाल में फिर से शुरू हो गए थे शाम पाज बजे पी आई विनोच चोदरी के नेतरोत्वा में अजनी पोलिस का दल इन पर कारवाई के लिए मोके पर पहुचा इसकी भनक लगते ही अवे धन्दे संचालित करने वाले ने समर्थकों को जमा कर लिया पोलिस ने घेरा बंदी कर अविद शराबड़ों पर कारवाई शुरू की तो वही दूसरी और स्टॉक खत्म आज भी 45 से अधिकुम्रवालों का टीका करन नहीं कोविड संक्रमन को मात देने के लिए टीका करन की गती बढ़ाने के दावे केंद्र सरकार कर रही है लेकिन हकिकत यह है कि टीके के अभाव में नाकपूर में लगातार दुसरे दिन 45 वर्ष से अधिकुम्र के लोगों को टीका नहीं लगने वाला वही 18 से 46 वर्ष आयू के लाभारतियों के लिए टीका करन तो शुरू किया गया पर वह भी केवल नाम के लिए मनपा स्वास्त विभाग ने इस पश्ट किया है कि 45 वर्ष से अधिकुम्र के लाभारतियों को मंगलवार 4 मई को भी टीका नहीं लगाया जाएगा वही 18 से 44 वर्ष आयू वर्ग के लोगों को चुनिंदा केंद्रों पटीका करन जारी रहेगा मनपा के अतिरिकता युक्त राम जोशी ने बताया कि माहाल रोग निदान केंद्र को छोड़ शेश केंद्रों परमंगलवार को भी टीका करन नहीं होंगा तो वही तीसरी और पश्चिम नाकपूर में कल रहेगी बिजली गूल बिजली वित्रन प्रनाली के रख रखाओ एवन मरमत केली महा वित्रन पाच माई को सुबत साथ से साड़े दस बजे तक बिजली आपूर्ती नहीं करेगी अब आप हमारे चानल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर एमेने सिंदी लिखी और डाउनलोड कीजिए साथी साथ आप हमारे फेस्बूक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक हाई ट्विटर इंस्टाग्राम पर भी आप हमारे खबरों को देख सकते हैं आप हमारे चानल को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूले फिलाल वक्तो चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरे देखने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ 10 Minutes News लाइफ पर नमश्कार